बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। phylum mollusca। इससे पहले हमने मोलस्का की टू क्लासेस पढ़ ली थी, कुछ क्लासेस रह गई हैं वो आज पढ़ लेते हैं। Class Polyplacophora, poly mean many, placo mean plate, phora mean bare, यानी इनकी बॉडी के ऊपर प्लेट्स मौजूद होती हैं। इट कंटेन चिटॉन्स। अच्छा, इनके अंदर जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं उन्हें हम चिटॉन्स कहते हैं। चिटॉन्स रहते हैं शैलो मेरीन वाटर के अंदर और उसकी सबस्ट्रेट पे, और ये रिड्यूस्ड, इनके अंदर हेड जो होता है वो बहुत ही रिड्यूस्ड होता है, फ्लैट एंड फुट होता है और इनके अंदर शेल भी मौजूद होता है। Chitonous chitons crawl over their substrate like gastropod. जिस तरह गैस्ट्रोपोड क्रॉल करते हैं सबस्ट्रेट के ऊपर, बिल्कुल इसी तरह चिटॉन्स भी मूव करते हैं। Linear series of gills are present in the mantle cavity. इनके मेंटल कैविटी में लीनियर सीरीज ऑफ गिल्स मौजूद होती है। अच्छा, इनकी जो गिल्स हैं वहाँ पर सीलिया भी मौजूद होते हैं। They have sub radular organ. अच्छा, इनका ऑर्गन होता है सब रेड्यूलर ऑर्गन, ये इनके माउथ से एक्सटेंड हुआ हुआ होता है और ये कीमो रिसेप्शन का काम करता है एंड डिटेक्ट करता है फूड को। नर्वस सिस्टम इनका लेडर लाइक होता है। टेक्टाइल रिसेप्टर्स होते हैं इनमें मौजूद, कीमो रिसेप्टर्स होते हैं, फोटो रिसेप्टर्स भी मौजूद होते हैं, स्टेटोसिस्ट भी मौजूद होता है। सेक्सेस इनके सेपरेट होंगे चिटॉन्स के अंदर। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगी, जाइगोट बनेगा, फिर वो स्विमिंग ट्रोकोफोर लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा। दिस लार्वा जो है इसके अंदर मेटामॉर्फोसिस होगी और ये चेंज हो जाएगा अडल्ट के अंदर। वेलगर लार्वा जो स्टेज होती है वो इनके अंदर एब्सेंट होती है। अच्छा, उसके बाद क्लास मोनोप्लेकोफोरा। मोनो का मतलब होता है वन, प्लेको का मतलब होता है प्लेट, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर वन प्लेट हो। They have undivided arch shell. अच्छा, इनके अंदर जो शेल होता है वो आर्च शेप होता है और अनडिवाइडेड होता है। इनका जो फूट होता है जो कि लोकोमोटरी ऑर्गन होता है वो काफ़ी ब्रॉड होता है और फ्लैट होता है। They have repeated pair of gills and foot retractor muscles. इनके अंदर जो है गिल्स के भी मौजूद होते हैं और फुट रिट्रैक्टर मसल्स भी मौजूद होते हैं। ये डाइशियस होते हैं, मतलब मेल एंड फीमेल अलग अलग होते हैं। इनके एम्ब्रियोलॉजी के बारे में अभी तक ज़्यादा कुछ नहीं मालूम, तो इसलिए यहाँ पर भी कुछ नहीं बताया गया। इसके मेंबर जो है न्यूप्यूलिना, सबसे पहले 1952 के अंदर इसे डिस्कवर्ड किया गया था। तो याद रखिएगा मोनोप्लेकोफोरा के अंदर मेंबर है एक न्यूपिलिना जो कि 1952 में डिस्कवर हुआ था। क्लास कॉर्डोफेवेटा, कॉर्डो का मतलब होता है टेल, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर जो है टेल के अंदर थोड़ा सा स्मॉल पिट हो। ये वॉर्म लाइक होते हैं, मोलस्क होते हैं लेकिन वॉर्म लाइक होते हैं। इनकी साइज़ की रेंज 2 मिलीमीटर से 14 सेंटीमीटर तक होती है। They have scale like spicules on the body wall. इनकी बॉडी वॉल के ऊपर स्केल लाइक स्पाइक्यूल्स होते हैं। इनके अंदर कोई शेल मौजूद नहीं होता। स्टेटोसिस्ट एंड नेफ्रीडिया जो है इनके अंदर एबसेंट होते हैं। अच्छा इसके अलावा class Scaphopoda, they also known as tooth shell और टसल शेल। 300 स्पीशीज़ की अब तक जानी जा चुकी है। कॉनिकल शेल इनमें मौजूद होता है। शेल इनका जो होता है open at both end, head and foot, इनके अंदर यानी दोनों तरफ से इनका शेल ओपन होता है। स्कैफो स्कैफोपोड्स जो है ज़्यादातर अपने आप को सबस्ट्रेट में धंसा के रखते हैं। हेड एंड फुट इनका डाउनवर्ड होता है और एपेक्स पर इनके जो शेल होता है वो एपेक्स पर होता है और वो वाटर में होता है। इसके अलावा they have radula and tentacles, इनके अंदर रेडुला भी मौजूद होता है, टेंटिकल्स भी मौजूद होते हैं। सेक्सेस इनके सेपरेट होंगे। क्लास aplacophora, ये जो है सोलिनोगेस्टर्स भी इन्हें कहते हैं। They have approximately 250 species, इनके अंदर 250 स्पीशीज़ मौजूद होती हैं। They are cylindrical mollusc, their nervous system ladder like, they possesses radula and nephridia, इनके अंदर रेडुला भी मौजूद होता है, नेफ्रिडिया भी मौजूद होता है और ये कॉर्निवोर्स होते हैं और नाइडेरियन पॉलिप्स को पर ईट करते हैं।